धमपद गाथा नंबर 44 और 45 पुफ वर्ग यानि कि फूल वाला जो वर्ग है फ्लॉवर सेक्षन जैसा मैंने इसके इंटोड़क्शन में आपको बताया है कि इसमें सारी गाथाएं पुफ यानि फूल या फूलने से संबंदित है यानि जब फूलता है तो उसे ही पुफ बोलते है एक वार सावित्ती में जैतवन जो मंदर है मंदर उसको बोलते है जहां मन के दर्द को दूर किया जाता है मन के दुख को दूर किया जाता है उसको मंदर बोलते है बिहार भी तो जब भगवान बुद्ध एक वार जैत्वन बिहार की तरफ जा रहे थे तो लगबग 500 के करीब भिक्कु आपस में बात कर रहे थे उनके बात का जो विशय था वो विशय आम विशय भी है क्योंकि अधिक्तर जो लोग हैं बड़े जिग्यासू होते हैं उन्हें इस बात से तो कोई मतलब नहीं है कि उनका सुख कैसे है सांती कैसे है और दुख कैसे आता है कैसे नहीं आता वो उन प्रशनों में ज़्यादा लगे रहते हैं जिनसे उनके सुख दुख और जीवन का कोई मतलब नहीं तो भगवान बुद्ध का जो सावक संग था, जो 500 के 500 भिक्कु थे, जो सीख रहे थे वह भी उनी बातों में लगे हुए थे जैसे प्रत्वी को किसने पैदा किया, प्रत्वी कैसे बनी, क्या काम करती है, कौन चलाता है, कौन बनाता है प्रत्वी का उदै कब हुआ, अंत कब होगा, कितनी बड़ी प्रत्वी है, प्रत्वी के वारे में सारी जिग्यासाएं बात कर रहे थे इसके अलावा उनके जो प्रसंत है वो थे कि जो देव लोग है, देव लोग उसको बोलते हैं जहां अच्छे लोग और पंच सील पे चलने वाले जो लोग होते हैं, जिनको सुख और समर्दी प्राप्त होती है, शांत चित होते हैं वो जहां रहते हैं या जो उनके शरीर है, तो वो इसके वारे में बात कर रहे थे जो यह अच्छी लोग है, यह अच्छी लोग कब से हैं, कैसे हैं, क्या कारण है और जो यम लोग है, यम लोग का मर्तव है, जो मार वाला छेतर है जहां बुराईयां है, क्रोध है, लालच है जो यम लोग है, मिर्टु वाला लोग है जिसमें जीवन खतम होता है छे होता है बढ़ा पाता है उस लोकों में क्या कारण है क्यों बना वो कैसे देव लोक से यम लोक में वो कनवर्ट होता चला जाता है और इसके क्या कारण है ये कब से है क्या इसकी उत्पत्ति कैसे हुई किसने की क्या इसे कोई चलाता है या नही है ऐसा जो धमपद को अच्छी तरह से समझ कर देशित करकर इन सब वाधाओं को दूर करेगा ये बातें उनकी चल रही थी अब भगवान बुद्ध जब वहां से जा रहे थे तो सारी बातें सुनने के बाद में उन्होंने ये गाथाएं विप्नों से कही गाथा इस परकार ह को इमंग पत्विंग विचेश सती यम लोकंच इमंग से देवकंग को धमपदंग सु देशितंग कुसलो उफ्व मेव पचेश सती इसका बहुत साधान सा मतलब इस्पकार है को का मतलब जो होता है जहां केल अलग जाता है को या किंग या कंग इसका मतलब है कौन कैसे कहां तो को का मतलब यहाँ है कौन इमंग माने यह है और पत्फिंग माने ट्रथवी विचेश सती माने जानेगा, समझेगा, चुनेगा, या देखेगा, समझेगा यम लोकंच यम लोकंच का मतलब है यम लोक और चै यम लोक चै यानि यम लोक और यम लोग का मतलब जहाँ छे होता है सरीर का जहाँ चीजें खराब होनी सो जाती है डिकी होनी सो जाती है उस पूरे सिस्टम को उस पूरे लोग को यम लोग बोलते हैं मिर्टू लोग भी बोलते हैं यम लोग और इमंग सेद देवकंग इमंग माने यह है और से देवकंग माने जहां देवता रहते हैं देवताओं का लोग को धमपदंग सुदेशितंग को माने कौन धमपदंग माने धमपद को सुदेशितंग माने सुदेशित देशित माने देशना यानि की जो उपदेश दिये जाते हैं अच्छी तरह से उनको कौन देशित करेगा कुसलो उफ्वमीव पचे सती कुसलो माने जो कुसल है जो सक्षम है जो अच्छी तरह से जानता है उसको कुसल बोलते हैं जो कुसल कारे करता है या कुसल कारे करता है उसको कुसलो बोलते हैं या कुसला एक है तो कुसलो और बहुत सारे हैं तो कुसला पुफुमीम का मतलब है फूल की तरह पुफ की तरह पचे सती का मतलब है चुनेगा, देखेगा, समझेगा या जानेगा यानि वो कौन कुसल व्यक्ति है जो धमपद को अच्छी तरह से उपदेशित करेगा और उसको जानेगा समझेगा ये पूरा पूरा जो धमपद है ये प्रसन वाचक है इसी के साथ में इसी कथा में है धमपद नंबर 45 यानि 45 जो 44 की आंसर है 44 का जवाब है सेखो पत्विंग विचे सती यम लोग चे इमंग से देवकंग सेखो धमपदन सूदेशितन कुसलो पुफु निव पचे सती सेखो जो सब्द है सेखो का मतलब होता है एक तो होता है सिस्से सिस्से का मतलब होता है सिस्से जो होते हैं जो पिपल होते हैं जो चेले होते हैं जो सीखते हैं किसी भी चीज़गो और एक होता है सेखो सेखो सब्द बहुत इंपोर्टेंट है अगर आप जो बाद में संत ह और बाद में संतों की अगर वार्णी देखेंगे तो उसमें सेखिय और सेखो सब्द बहुत है और सखी सब्द बहुत है ये जो सखी सेखो और सेख्य सब्द है ये पाली का सब्द है और बहुत इंपोर्टन्ट है सेखो सब्द का मतलब है वो व्यक्ति या वो भिक्कू या भिक्कुनी जो अरत होने के निर्मान होने के लिए रास्ते मर है उस रास्ते पर चल रहा है उसको सेखो बोलते हैं सेखो का मतलब है कि जो व्यक्ति धंड के उस मार्क पर चल पड़ा है जहां वो जीते जी दुखों से मुक्त होगा, अरत होगा, और जो उच्तम नौलिज है ग्यान उसको प्रात करेगा, उस भिकुनी को या अगर भिकुनी या भिकुनी नहीं है, कहीं कोई और पनप्राव भी है, और वहां अगर वो सीखता है, तो उसको सेखो बोलते हैं, यानि जो इस रास्ते पर आरुन है, जो अरत होने वाला है, या रत की रास्ते पर है, वो प्रत्वी को जानेगा समझेगा कि प्रत्वी क्या है और क्या नहीं है यम लोग तंच इमन से देवकंग यम लोग चे यम लोग यानि कि वो मिर्टू को भी समझता है जो सरीर खराब होता है प्राणियों का जो बुढ़ापे में आता है या बीमार होता है या वो डेथ को प्राप्त होता है या जो प्राणी होते हैं वो उस बात को भी समस्ता है और से देवकंग से देव कंग का मतलब है कि जो अच्छे लोग है जो अच्छा काम करते हैं उनकी अच्छा ही कैसे काम करती है उनों देव जो लोग है उनको भी वो अच्छी तरह से समझता है जानता है देखता है यानि कि उस मार्क पे जो अरत होने के मार्क पे निबान प्राप्त होने के या जो मोख प्राप्त होने के मार्क पर चल रहा है वो धमपद को अच्छी तरह से सुदेशित करेगा, अच्छी तरह से परिभासित करेगा, अच्छी तरह से समझेगा, अच्छी तरह से बताएगा कुसलो पुफ मिव पचेसती, वही वो कुसल है जो की फूल की तरह उसको चुनेगा, देखेगा, समझेगा यानि ये दोनों जो कथाएं हैं और गाथाएं हैं दोनों गाथाएं एक ही कथागी हैं एक मैं प्रसंद करते हैं भिक्कु संग जितना भी है वो 500 भिक्कों का और दूसरे में जवाब है यानि पहले में उनका सवाल है जो भगवान बुद्धु जिसको सुनते हैं और दूसर के वारे में अच्छा ग्यान प्राप्त करेगा और बताएगा वही जीवन के वारे में अच्छा ग्यान प्राप्त करेगा और चुनेगा वही कुसल होता है धन्यवाद धमपद गाथा कथा नमबर 225 जो धमपद है उसमें बहुत सारे जो गीत हैं उनको पाली में गीता कहते हैं एक गीत को कहते हैं गीतो और बहुत सारे क्योंकि इसमें 423 गीत हैं तो इसको धमपद गीता बोलते हैं जिसमें गीते बहुत सारे इस्थापित हैं रखे हुए हैं इसका जो गीत नमबर यानि की जो धंपद नमबर 225 है उसके अनुसार भगवान बुद्ध साकेत आते हैं साकेत में रहते हैं, साकेत में अवास करते हैं अंजनवन में वो ठहरते हैं क्योंकि वो हमें ऐसा खुले स्थानों में रहे हैं या तो कोई राम रहा है यानि कि जैसे निगोध राम या जैसे जो संघाराम है या जो जैत्वन राम है या जो अबा राम है ऐसे राम का मतलब बगीचा होता है एवार इसको आराम भी बोलते है आ इसमें सालेंट होता है तो जैतवन राम मतलब जैतवन आराम तो वहाँ वो अंजनवन में रहते हैं अंजीर के वन होंगे तो इसलिए अंजनवन बोल दिया अंजनवन में रहते हैं तो वहाँ इतने बूरा आता है, बूरा भगवान दुद्ध को अपने हैं खाने के लिए आमतित करता है, निमतित करता है, तो बूरा कहता है कि तुम इतने दिन बाद आये हो, अपने पिटा का तुम ध्यान नहीं रखते हो, और तुम्हें पिटा की कोई भी परवा नहीं है, मैं यहां कस्टों में हूँ जब वो भगवान बुद विकुल संग के साथ घर जाते हैं तो वहाँ जो गोड़े की पतनी होती है वो भी यही कहती है कि तुम्हें अपनी माता का ख्याल नहीं है इतने दिनों बाद आए हो और कोई ख्याल नहीं रखते हो तुम्हें माता पिता का हम कितने कस्ट में है तो विकुल संग वहाँ पर बोजन करता है और भगवान बुद उस समय साकेत में देशना देते है बेसिकली साकेत का मतलग होता है साक्यों का खेत साक्यों के खेत से साक्यों सब बना हुआ है पुराना है तो कि साक्य थे उनका खेट था वो खेट में काम करते थे तब ही सारे खेट लगवर साक्यों के उच्छेट में रहे हैं तो इसने साक्य खेट बोते हैं तो इस गाथा के अंदर एक सब्द बहुत कमाल का है ये बात तो इसमें कमाल की है ही कि ये गाथा इस बात को सिद्ध करती है कि भगवान गुतु साकेत में रहे साकेत में देशना दी और अंजनमन आज तो नहीं कह सकते कि वो अंजनमन कौन सा है जहां अंजीर होंगे, अंजीर के पेड होंगे वो अंजनमन होगा वहाँ पर या जो वहाँ के पराने लोग हैं वो जानते होंगे कि यहां अंजीर के पेड़ कहां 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 या अंजन के पेड़ कहां कहां रहे हैं तो बता सकते हैं या कोई ना कोई जगे साकेत में अंजन के नाम से जरूर होगी, जो अंजन गंज या अंजन महला, या अंजन नगर, या अंजन गाओं, या अंजन के नाम से कुछना कुछ रहा जरूर होगा, या अंजन का अंजनी बन गया होगा, या अंजना बन गया होगा, या अंजन बन गया होगा, होगा कुछना कुछ जरूर, तो कि प्राने जो नाम है वो इतनी आसा यह यह जो अच्चुतं थानंग है इसमें जो अच्चुत सब्द है यह भूत कमाल का है यह नहीं कमाल का है क्योंकि पाली सारे टालों की चाबी है भरवान बुद्ध के जितने सब्द हैं वो कही न कही न कही आज भी इस्तमाल होते हैं आपने इस सब्द सुना होगा जो बहुत चलता है अच्छूत तरसर अच्छूत जो सब्द है पाली में उसको अचूत बोलते हैं यानि कि अचूत का मतलब हो गया जो गिरा हुआ ना हूँ जिसको संस्काइट भासा में बोलते हैं चूत और ये जो सब्द है जैसे कहते हैं वो चूत हो गया यानि स्कृत हो गया गिर गया इसका मतलब है गिरा हुआ गिरना तो अगर ए लगा देते हैं इसका मतलब ने गिरा हुआ तो हो गया अचूत तो अचूत का अचूत बना है तो अचूत का मतलब होता है अचूत ठान का मतलब है जो इस्थान नहीं गिरा हुआ है अब वो इस्थान कौन सा नहीं गिरा हुआ है वो है जो बहुत उंचा इस्थान है यानि जो गिरा हुआ नहीं है वो उंचा है उसको निबान पद बोलते हैं मोख पद बोलते हैं निबान पद को और मोख पद को ना गिरा हुआ पदी बोलते हैं यानि कि बहुत उंचा पदी अंटचिबल नहीं होता क्योंकि पाली के अंदर जो टच है यानि जो जिसको छूना बोलते है उसको फस बोलते है फस और अफस यानि फस माने छूना हो गया और अफस माने जो इस पर्स ना कर सके है तो फस का मतलब इस पर्स होता है अब जो खाली छू है या चूत ही है उसका मतलब चूना नहीं है वो कुछ और मतलब में आता है इस पर्स को या टच करने को या जो आज के समय में हम चूना बोलते हैं उसको बोलते हैं फस बोलते हैं और जिसको ना चूना हो उसको अफसा बोलते हैं या फस बोलते हैं तो ये जो अचूत वर्ड है ये पाली के अचूत से बना हुआ है और अचूत का मतलग है कि जो गिरा हुआ ना हो जो बहुत उंचा हो बाद में इसकी मात्रा बदलके इसको गाली भी बनाने की कोशिश की गए जो आज तक गाली है जबकि वो गाली नहीं क्योंकि पाली में जितने भी उच्छे सब्द हैं उन सब को गाली ही बाद में बनाया गया है ये एक कमाल की बात है क्योंकि जो पुराने अच्छूत वर्ड है और सब्द है उसके हिसाब से वो बनते हैं तो इसका क्या मतलब है एहिंसका ये मुनियों एहिंसका ये मुनिय का मतलब है जो मुनी अहिंसक है यानि जो हिंसा नहीं करते हैं मुनियों माने जो बहुत ज़्यादा अच्छे लोग हैं जो साधना वज़रा करते हैं जो अच्छे लोगों में आते हैं उनको मुनी बोलते हैं भरवान बुद्धु को भी मुनी बोलते हैं निच्चंग कायन संभूता, निच्चंग माने है पिट्टे को यानि रोजाना, कायन माने सरीर से और संभूता माने संयम, यानि कि जो सरीर से रोज लगातार संयम है, संयम रहते हैं, हिंसा नहीं करते, ते यंती अच्चुतं ठानं, ते यंती अच्चुतं ठानं का मतलब है, वो प्राप्त करते हैं ने गरे हुए स्थान को यानि उच्छ स्थान को प्राप्त करते हैं यानि निबान को प्राप्त करते हैं गनतवा ने सोच रहे यत माने गनतवा माने करकर और यत माने हैं जिसे करकर ने सोच रहे जिसे करने के बाद में वो चिंता में नहीं परते नही बहुते हैं कि आप हिंसा को त्याग दीजिए और मुनियों को काया से सहियत रहना चाहिए यह आपकी दिक्त है कि आप बहुत जादा बगाते हैं पूरे दिन बगाते रहते हैं पूरे दिन आप कुछ ना कुछ काया से कहते रहते हैं कभी किसी को कुछ कभी किसी कुछ इसको दिजिए तो आप जो अचूत स्थान है जो निबान का स्थान है जो बहुत उटा स्थान है उसको प्राप्त कर लेंगे फिर आपको सोचने की आभाज़तिया नहीं परैएं भगवान बुद्ध के जो सिसे थे उनों नहीं ये कहा कि ये बेटा और बेटी ये बेटा क्यों कहा बुड़ी ने भी और बुड़ी ने भी इनको बेटा क्यों कहा भगवान बुड़ी ने बताया कि इनकी उमर जादा है और उमर जादा के हिसाब से कह सकते हैं कई कथाओं में ऐसा भी आया है कि टुब जनम में पुराने समय में ये माता-पिता रहे हैं बूड़े बूड़ी ऐसा भी लोग बताते हैं चुकि वो हमने देखा नहीं है भगवान बुद्ध ने कहा है कि जो आपको समझ में नाता हो जो ज्यान खरा ना उतरता हो उसको मानने की आवश्कता नहीं है इसलिए हम यह मानते हैं कि उमर के इसाफ से व वाले लोग होते हैं ऐसा इस्थान जो निब्बान को फ्रात करने के बरावर या निब्बान का इस्थान है धन्यवाद आप सभी से ये निविदन हैं कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे अपने page पे अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप youtube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ वितना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद बतां शर्णन गच्छामे धम्वन शर्णन गच्छामे संघन शर्णन गच्छामे धम्वन शर्णन गच्छामे धम्वन शर्णन गच्छामे संघन शर्णन गच्छामे बतां शर्णन गच्छामे संघन शर्णन गच्छामे संदन शरनं गच्छामी